हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू बैक माई व्लोग चैनल कैसे आप सभी आई होप आप सब अच्छे होंगे तो प्लीज मेरे व्लोग को पूरा देखा किजिए और अच्छा लगए तो लाइक किजिए कमेंट किजिए और सब्सक्राइब तो मेरे चैनल को जरूर से जरूर मतलब मैं एक पीड़ा से रही है जैसे हम औरते पीड़ा सेती हैं ऐसे जानवर पीचारी कितना दर्द में तड़करी हैं बच्छा बाहर आ जाये करते हैं तो मेरे असरी बाट के डिलिवरी करवाएंगे वह इसी बाट में बैठेंगे तो वह दिमसे बत्ची में बार कीच लएगे क्योंकि बत्ची के पैर आ जिखाई देने लग झ...? अहЗЫकर ये असhana करा रही थि, और मैं देना ये video लगे देchen opening थे है खाल बहुत एप सब्साइब से करम त कुछ बहार निकल रहा होगा तो इसने मेरे को पहार निकल रहा होगा RIGHT इसके डिलिवरी होने वाली है फिर मैंने फोन कर तो वहीं बैठे थी है फिर इसको अंदर लेके आ गया हमारे फिर इसको यहां बांद दिया था यह देखो दर दो रहा है इसको बहुत ज्यादा यह भी तो आकर पशु है बिचारी बोल भी नहीं सकती हो जाको आँसू भी तो फिर मैं तो रोटी बनाने चलेगी तो मैंने कैम्रा लगा दिया था था थोड़ा ना हिल रहा है बलर हो रहा है तो प्लीज इसको एक्टोर कीजिएगा अब लोग देखो यह बैठ गई है अब बैठ गई थी बैठे गी तो यह मेरा इसमें पास में गए थे कि बच्चे को बाहर निकाल दूगा अब बैठ गई थी लेकिन फिर यह मतलु शायद है इसमसे खड़ी भी हो गई थी क्योंकि इससे निकल गया देखो बच्चा हो गया मेरा इसमन ने फैर खीज लेते मदद करवाते मतला बैस को तो भी जोड़ लगाती है कि बच्चा बाहर आज है और मेरा इसमन एक नप खीज भी लेते हैं इन्होंने बहुत बार डिलीवरी करवा रखके बैसों की पर यह बलेड लेका ही थी मेरी सास इसकी नालवाल काटी कि अलग कर देंगे क्योंकि बच्चे की सूंड होती है वह देख लो हमारी बैस के फिर हुआ था काटड़ू तो मेरी सास एक डायलोग मारती है वो लुगाई के छोरा और बैस के छोरी बढ़िया रहा करें हमासरी थे मां का अच्छे में तो ग्यान है नहीं थे ना पर जी देखो जी लड़की यो लड़का हो कुछ भी हो एक माँ के लिए तो बराबर होता है मेरा इसमेंड के हाथ सारे सने पड़े है अध फिर इनोंने यह बच्चे को चाट रही थी अपने बैस देखो कैसे चाट यह प्यार कर रही है फिर मेरे इसमेंने ना इसको कर दिया था यह लता उड़ा दिया था यह गरम शॉल सी है मतलब कुछ हार टाइब कि अब यह जच्चा होगी है न तो इसको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा हम लोगों को अभी भी आई है इसलिए तो इसको अच्छे से रखेंगे हम लोग तो मेरा इसमें इसकी बहुत सेवा करता है हमारे पास गाई भी एक मैं उसकी दिखाऊंगे आपको एक वार वीडियो कि देखलो यह बैस अपने बच्चे को कितना चाट रही है इतना प्यार कर रही है मितलब इसके काट टोड़ू हो गया है और हमारे दूद भी नहीं हो रहा था अब थोड़ी दूद हो जाएगा अब दूद देने लग जाएगी है मलब कि बैस थोड़ी खत्रे में रहती है जो तक जेर नहीं घेरती तब इसका थोड़ी बाट देखेंगे जेर घेरने की जेर थोड़ा ही दो-तिन गंटे में घेरती है अगर वो जेर अंदर ही रहा जाता है ना बैस के तो जैर बन जाता है इसलिए वो गेरना जरूरी होता है ने तो बैस की जान खत्रे में रहती है बाकि कोई नहीं घेर थी बैस जेर भी गेर रहे है यह देखो अपने बाड़क ने क्यों कर चाटे है या मतलब बच्चे को नप्यार कर रही है कदी चोटा सा था बिलकुल है ना वही वाली बात है जानवरों को भी बहुत पीड़ा होती है जैसे लेडिस पीड़ा साती है यह से जानवर भी पीड़ा साती है देख लो एक मतलब की मां अपने बच्चे को कैसे प्यार कर रही है है ना कि चोटा सा आगया था काटूडू अम लोग भी ठीक है भाई होगे डिलीवरी तो से आपना कर देता बोले नहीं अभी निवेचनिय में अभी हम थोड़े दिन देखते हैं बता देंगे क्योंकि अभी थोड़ी सेवा पानी भी करने थी घुड़ी पानी बनाते ना तो प्लाते है इसको शर्बत कहते हैं जैसे जच्चा को दिया जाते है लेडिस को कुछ घरम-घरम साहरा ढ़का द लगे अगली को जापे का शरीर होता क्योंकि इसको भी कमजोरी आ जाती है तो इसके सेवा करनी पड़ती है जैसे लेडिस की करते हैं आजी की करते हैं इसकी थोड़े कम टाइम करते हैं जह जेखो मेरा एसमें खड़े वे अब यह बाट देखे जेर गिरनेगी जेर गिरेगी इसलिए महीं खड़ेते और सब्सक्राइब काटरू को अकेला नहीं छोड़ सकते क्योंकि इसकी सूंड होती है ना जैसे काग होती है कवे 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 तो ना चोच-चोच मारा दिशते हैं कुत्ते उत्ते हों बठकने लग जाते आंसपास की खा जायें तो बहुत दियान लगना पड़ता है दो चार दिन तो कम से कम बच्चे का डल रहता है कि उसकी सूंड ना खाल जाए इसलिए पचा नहीं पाता ना अपना आपको बचा नहीं सकता बैस बंदी रहती है तो इसलिए हम लोगों को दियान लखना पड़ता है तो आप के ओदर हुक देखो मारे बैस के दिलिवरी हो गिया हमारे बैस के हो गया चोगा काम्ली दिंड हो रहा चलो जी बढ़ी आए बच्चा हो गया अगली गणी दुखी हो रही थी या इतने जाड़े में भी आगी इप देखो तो मेरा इसमेंड की यह मर्ची है वो रखेगा के इसमें बेच जगा ना बाकी देखेंगे जो भी होगा बाकी अभी तो यह हमारे गारी है तो हम इसकी लएक लिए तो मेरस में भुट सेवा करती है बैसों की वह ज्यादा सेवा करा करें उलाही तनी दूम्हायं भी नीगर सकती है वह भुत करा करें बैसों के लिए थी बच्छा इसके पाद थोड़ दर बंदा ही रहेगा तो थोड़ दिर बाद मेरा स्मया बहुत ले यह देखो बैस के आगे रख दिया है बच्चा उठाके यहां में अच्छे से चाट लेगी क्योंकि अगर भैस बच्चे को चाटती नहीं है ना अगर जैसे दूर दूर हो जाती है तो फर यह बोल जाती है कि इसका बच्चा है यह फिर दूद नहीं देती गणा नुकसान हो पसंदो जाता है और फिर बाध्यों को आटने लडाती इसलिए इसको युद्छी को नेन ड़े , देख लें दीधा दो चात्री थी पियार करी थी लाड करी थी इसको गूद में उठा के लिया थे चोटे बच्चे को फिर इसको यह अंदर बांद दिया था क्योंकि बार कवो का डर था कुतों का डर था तो यह देखो अब थोड़ा उठने लग गया यह इसकी मां खारी थी चारा वरा गेर दिया तो इसको फिर इसके बाद यह देखो फिर देखो कितना प्यार है जोटा सा कती देखे हैं तो देखें आप लोगों को मेरे व्लोग अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो जरू से जरूर कीजिएगा दोस्तों बिलेंगे मेरे नेक्स्ट लोग में ठीक है आप लोग इतने अपना द्यान अखिएगा यह देखें रक्षु की दाद्यों रक्षु वहां बैठें यह इसके अमरख वाली के लिए बैठें कई काग वाग ना आजाए कोई चोचोच मारदे सूंड पे फिर इसके लिए देखें शर्वत बन ना दिया था फिर अच्छे जब बन जाएगा ना फिर इसको ठंडा करके पला देगे तो ठीक है दोस्तों बाई बाई टेक के राज कमेरा वलोग यह था